नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN NEWS के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। सावनेर से 15 किलोमीटर की दूरी पर कोलार डैम के किनारे पर स्थापित नवनाथ आश्रम में ऋषि पंचमी के शुभ अवसर पर महिला भक्तों ने भारी भीड़ लगाई। आश्रम के बाजू कोलार डैम में अनेक महिलाओं ने पानी में डुबकी लगाकर आश्रम में स्थापित सप्तर्षि की पूजा आरती की।
इस आश्रम में दत्त मंदिर, नवनाथ मंदिर, गजानन मंदिर, शिव मंदिर स्थापित है। इस जगह पर बड़े उमर और पीपल के पवित्र पेड़ एक ही जगह होने के कारण अनेक भाविक इस पेड़ के नीचे धार्मिक ग्रंथ का पारायण करते हैं। यह पारायण फलदायी होने का अनेक भक्तों का अनुभव है। इस प्रकार की जानकारी आश्रम के व्यवस्थापक कृष्णराव गेडे ने दी है। INBCN NEWS के लिए मौदा से संजय गेडे की रिपोर्ट।
पंचप्राण शपथ के साथ बुधवार को शहर में रैली का आयोजन नगर पंचायत कार्यालय पारशिवनी की ओर से किया गया था।
केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार के मार्गदर्शक सूचना के अनुसार मेरी माटी मेरा देश अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत ग्रामीण तथा शहरी भागों के हर घर में जाकर अमृत कलश में मिट्टी जमा करने का अभियान शुरू किया गया है, जिसके तहत पारशिवनी शहर के हर घर में जाकर नगर पंचायत प्रशासन के कर्मचारी अधिकारी मेरी माटी मेरा देश अभियान के जरिए से हर घर से मिट्टी जमा करे हैं। पारशिवनी तहसील आदिवासी संस्कृति की पहचान साबित करने के लिए जाना जाता है। शूरवीरों को याद करते हुए भारत माता को नमन कर स्वच्छता रैली की शुरुआत की गई। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य लोगों में स्वच्छता का संदेश पहुंचाना है, जनजागृति करना है। पर्यावरण पूरक गणेश उत्सव मनाने का आह्वान मुख्याधिकारी अर्चना वंजारी इन्होंने इस अवसर पर नगर वासियों से की। वहीं इस बारे में मार्गदर्शन कर जनजागृति का संदेश दिया गया। मेरी माटी मेरा देश अभियान अंतर्गत घर घर जाकर अमृत कलश में मिट्टी इकट्ठा की गई। वहीं आदिवासी समूह ने गोंडी नृत्य के माध्यम से शहर में जगह-जगह स्वच्छता जनजागृति का संदेश देते हुए साफ सफाई रखने का आह्वान किया। इस आयोजन पर शहर के गणमान्य नागरिक, स्कूली बच्चे बड़ी संख्या में शामिल हुए थे, जहां नगर वासियों का इस अभियान को बड़ा समर्थन मिला। नगर पंचायत पारशिवनी प्रशासक तथा मुख्याधिकारी अर्चना वंजारी, कार्यालयीन अध्यक्ष दत्ता गिलबिले, लेखाधिकारी गीतेश दुनकरे, नगर पंचायत पारशिवनी शरद पाटिल, अरुण खानकोड़े, महेश भानारकर, चेतन गावंडे, रामेश्वर मेश्राम, हिमांशु येरखेड़े, ममता भीमटे, श्वेता ढेकड़े, अनिल कोल्ले, ईश्वर सायर, विनोद चौधरी, रीगल चौधरी एवं सभी कर्मचारी वृंद, साथ ही हरिहर विद्यालय के स्कूली छात्र छात्राएं, शिक्षक वृंद, आदिवासी नृत्य मार्गदर्शक मड़ावी कार्यक्रम में बड़ी संख्या में शामिल हुए थे। रैली तहसील रोड, जूना बस स्टैंड, बाजार चौक, पेंच रोड से भ्रमण करते हुए रैली का समापन गांधी चौक में किया गया। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।
बरसात का मौसम शुरू है और ऐसे में महामारी की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता, इसलिए नागरिकों को सावधान रहने की जरूरत है। इस दौरान डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया, सर्दी बुखार होने की संभावना अधिक होती है। वाड़ी नगर परिषद के मुख्य अधिकारी डॉक्टर विजय देशमुख ने नागरिकों से सावधानी बरतने की अपील की है ताकि इन बीमारियों का प्रसार न हो।
पिछले सालों में corona आया और शहर से महामारियां दूर हुई। अब corona के मामले कम हुए तो बारिश का मौसम शुरू हो गया है। बरसात के मौसम में नागरिकों को सावधान रहना चाहिए। इस अवधि के दौरान घर और आसपास के क्षेत्र की साफ सफाई रखना आवश्यक है। लक्षण दिखाई देने पर परीक्षण के बाद उपचार शुरू करना आवश्यक है। एडिस इजिप्टी मच्छर एनोफिलिस और डेंगू चिकनगुनिया रोग फैलाने के लिए जिम्मेदार है। यदि कोई व्यक्ति बुखार के साथ डेंगू चिकनगुनिया मच्छर द्वारा काटा जाता है, रोग रक्त के वायरस मच्छर के शरीर में प्रवेश करते हैं। यदि स्वस्थ व्यक्ति को ऐसे वायरल दाग से काट लिया जाता है तो बुखार, डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया होने की संभावना बढ़ जाती है। साथ ही साथ खाली प्लॉट, खाली कूड़ा कचरा तथा मैदान में कोई भी तरह का गंदगी तथा खाली प्लॉट में बढ़ती हरियाली दिखेगी तो प्लॉट धारक पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। ऐसा आदेश मुख्य अधिकारी द्वारा जनता को अपील के माध्यम से किया गया। इसलिए यदि हम इस बीमारी को फैलने से रोकना चाहते हैं, हमें एनोफिलिस और एडिस मच्छरों की पीढ़ी को रोकना होगा। मादा एनोफिलिस और एडिस मच्छर घर में रखे साफ पानी पर अंडे देती है और इन अंडों से निकलने वाले मच्छर के लार्वा उसी पानी में पनपते हैं और चार से पाँच दिनों के बाद ये लार्वा कोशिकाएं बनती है। ये कोशिकाएं पानी में भी जीवित रहती है। दो दिन बाद मच्छर कोशिका से बाहर आ जाते हैं। इसका मतलब है कि मच्छरों को पैदा करने के लिए संग्रहित पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए पानी को जमा नहीं रखना चाहिए। मच्छरों के प्रजनन को नियंत्रित करने के लिए घर के सभी जल भंडारण बर्तनों को पानी से खाली करके सुखा लेना चाहिए और फिर से पानी भर देना चाहिए। घर के बड़े टैंक जिन्हें खाली नहीं किया जा सकता है, उन्हें कसकर कवर किया जाना चाहिए। फ्लावर पॉट, कूलर और रेफ्रिजरेटर के निचले ट्रे में पानी हर हफ्ते खाली कर देना चाहिए। कचरे को घर के यार्ड या छत में निपटाया जाना चाहिए। पानी बहना चाहिए। जिन जगहों पर मच्छर पनपते हैं वहां साफ सफाई बनाए रखें। खुले में पानी जमा न होने दें। कोई लक्षण होने पर डॉक्टर से परामर्श लें। शरीर में दर्द, बुखार नहीं चाहिए और साथ ही साफ पानी पिए। डेंगू के लक्षण तेज बुखार, भोजन में स्वाद की कमी, भूख न लगना, छाती और अंगों पर पीले चकत्ते, मतली, उल्टी, नाक बहना, मुंह और मसूड़े से खून बहने और सांस लेने में कठिनाई होने पर तुरंत डॉक्टरों से परामर्श करने की अपील वाड़ी मुख्य अधिकारी डॉक्टर विजय देशमुख ने की है। वहीं घर घर जाकर आशा वर्कर काम करी है। शहर भर में आशा वर्कर जनजागृति कर डेंगू के रोकथाम करने में सहायता करी है। कूलर, शौचालय तथा जमा पानी में लिक्विड डालने का कार्य आशा ताई द्वारा किया जा रहा है। शहर में फवारनी और फॉगिंग शुरू है। बारिश होते ही हर जगह हरियाली बढ़ गई है। हरियाली में मच्छर पनप रहे हैं। वाड़ी नगर परिषद अंतर्गत विज्ञापन द्वारा निजी प्लॉट पर सफाई रखने की अपील की है, परंतु आज भी कई प्लॉट पर सफाई नहीं हुई है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।
अध्यापकों के विविध समस्या का निराकरण करने हेतु भाजपा शिक्षक के आघाड़ी के पदाधिकारियों की महत्वपूर्ण बैठक nagpur के पंडित बशरा स्कूल के सभागृह में संपन्न हुई।
इस बैठक में बिंदु नामावली, सेवा ज्येष्ठता, अतिरिक्त अध्यापक समायोजन इस विषय पर संगठना के पूर्व विदर्भ संयोजक अनिल महादेवराव शिवनकर ने मार्गदर्शन किया। इस बैठक में आचार्य पदवी प्राप्त करने वाले प्रदीप बिपटे का सत्कार किया गया।
इस बैठक में nagpur शहर तथा ग्रामीण क्षेत्र के पदाधिकारी उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए मौदा से संजय गिरडे की रिपोर्ट।
मेरी माटी मेरा देश अभियान अंतर्गत नगर परिषद सावनेर की मुख्याधिकारी किरण बगड़े के नेतृत्व में शहर के विभिन्न प्रभाग तथा मुख्य मार्गों से कलश यात्रा का आयोजन किया गया, जिसमें शहर के गणमान्यों से अपने अपने आंगन की मुट्ठी भर मिट्टी डालने की अपील की गई तथा कलश यात्रा में शामली नगर परिषद के छात्र छात्राओं ने भरतनाट्य कर सभी का मन मोह लिया।
देश की आजादी के अमृत महोत्सव में मेरी माटी मेरा देश इस अभियान के अंतर्गत केंद्र की मोदी सरकार द्वारा देश के स्वतंत्रता सेनानियों की शहादत को नमन करने तथा उनके सम्मान में देश की राजधानी दिल्ली में निर्माण होने जा रहे राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की अमृत वाटिका निर्माण हेतु समूचे देश से पचहत्तर हजार कलशों में मिट्टी तीस सितंबर तक दिल्ली पहुंचाने की सूचनाएं सभी जिला, तहसील, नगर प्रशासन, ग्राम पंचायत को प्राप्त हुई है, जिसके तहत कलश यात्रा का आयोजन कर माटी संकलित की जा रही है। इस आयोजन के तहत शहर के होली चौक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी पिलाजी कारुकार चौक, जयस्तंभ बाजार चौक, गांधी चौक आदि स्थानों पर नगर परिषद हाईस्कूल के महाजन सर द्वारा उपस्थित नागरिकों को स्वच्छता शपथ दिलाई गई। वहीं नगर परिषद हाईस्कूल के छात्र छात्राओं ने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक आदि के साथ संविधान रचयिता डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर तथा मिसाइल मैन देश के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम आदि की याद में पथनाट्य प्रस्तुत किए गए। आयोजन के सफलता नगर परिषद सावनेर की मुख्याधिकारी किरण बगड़े, अधीक्षक दिनेश बुधे, अभियंता पुरुषोत्तम पांडे, पंकज छेनिया, धीरज देशमुख, मधुकर लोई, प्रदीप गवई, अमोल कांबळे सहित नगर परिषद हाईस्कूल सावनेर के सभी शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मचारियों ने सहभाग लिया। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।
ऋषि पंचमी के दिन महिलाएं हर साल ऋषि पंचमी का आशीर्वाद पाने के लिए ऋषि पंचमी व्रत हरितालिका गौरी व्रत रखती है। प्रतिवर्ष इस व्रत के तीसरे दिन विदर्भ के धार्मिक स्थल काशी मार्कंडेश्वर देवस्थान वैनगंगा नदी के तट पर पुरोहित महाराज द्वारा व्रत किया जाता था।
इस बीच दोपहर में बारिश होने के कारण महिलाओं को काफी भागदौड़ करनी पड़ी। इस अवसर पर मार्कंडेश्वर देवस्थान समिति के सचिव मृत्युंजय गायकवाड़, ट्रस्टी रामूजी पाटिल तिवाड़े, मनोज हेजेब, तहसीलदार प्रशांत खोरुडे, पुलिस निरीक्षक विजयानंद पाटिल, छब्बिलदास सुरपम, अरुण गायकवाड़, सोनल महाराज, पुरुषोत्तम शेंडे, तलाटी चंदन खेड़े और देवस्थान ट्रस्ट के पुजारी श्रीकांत पांडे महाराज उपस्थित थे। इस वर्ष ऋषि पंचमी व्रत 20 सितंबर को मनाया गया और ऋषि पंचमी व्रत रखने वाली महिलाएं बड़ी संख्या में एकत्रित हुई और यात्रा निकाली। इस वर्ष ऋषि पंचमी व्रत 20 सितंबर को मनाया गया है। ऋषि पंचमी व्रत भाद्रपद की शुक्ल पंचमी को मनाया जाता है। आमतौर पर यह व्रत गणेश चतुर्थी के अगले दिन और हरतालिका व्रत के तीसरे दिन के बाद मनाया जाता है। यह व्रत महिलाओं को अखंड सौभाग्य प्रदान करने वाला माना जाता है।
इस दिन देवी देवताओं की पूजा नहीं की जाती, लेकिन पंचमी को सप्तर्षियों की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार ऋषि पंचमी का व्रत सच्चे मन से करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और आयु, आरोग्य और धन की प्राप्ति होती है, तो महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस वर्ष ऋषि पंचमी 20 सितंबर को मनाई जाती है और ऋषि पंचमी का दिन व्रत के लिए फलदायी होता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यदि महिलाएं ऋषि पंचमी का यह व्रत करती है तो उन्हें सुख, शांति और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सर्वशा स्त्रियां यह व्रत करती है और उनकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस दिन गंगा स्नान का भी महत्व है। महिला दिवस पर महिलाएं सप्तऋषि का आशीर्वाद पाने और सुख, शांति और समृद्धि के लिए यह व्रत रखती है। इसमें पूजा के बाद ऋषि पंचमी व्रत की कथा सुनी जाती है और पंडितों को भोजन कराकर व्रत का पालन किया जाता है। अविवाहित महिलाओं के लिए भी यह व्रत महत्वपूर्ण और फलदायी माना जाता है। हर साल ऋषि पंचमी का व्रत वैनगंगा के तट पर मार्कंडा देव स्थित मार्कंडेश्वर मंदिर में किया जाता है। ऋषि पंचमी के दिन पुलिस निरीक्षक विजयानंद पाटिल के मार्गदर्शन में पुलिस उप निरीक्षक बसवराज हार्डीकर, भावना राउत, राधा शिंदे, शालीराम गिरटकर, लसरवार, पोवा संदीप भिवंकर, प्रकाश मडावी और पुलिस मुख्यालय से अतिरिक्त 15 महिला पुलिसकर्मी, होमगार्ड बल के पुलिसकर्मियों के साथ वैनगंगा तीरा नदी पर मार्कंडा प्रवेश द्वार, जगन्नाथ महाराज, त्रिशूल घाट देवस्थान ट्रस्ट, जीप स्कूल, देवस्थान क्षेत्र, नागमूर्ति नदी घाट क्षेत्र आदि है। ऋषि पंचमी के अवसर पर महिलाओं की भीड़ को ध्यान में रखते हुए यहाँ के तहसील कार्यालय के आपदा प्रबंधन विभाग ने नदी के तल में लोगों को गहरे पानी में जाने से रोकने के लिए लाल झंडे लगाए, जबकि नाव सहायता केंद्र आदि की व्यवस्था की गई। तहसीलदार प्रशांत खोरटे, उप तहसीलदार एस आर कावड़े, मंडल अधिकारी नवनाथ अटकरे, तारेश फुलजले, इनके मार्गदर्शन में तलाती चंदन खेड़े कोतवाल व्यवस्था की गई। INBCN NEWS के लिए चामोर्शी से बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।
हिंदी समाचार में फिलहाल इतना ही। ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।